मैं प्रदीप पतिल मद्यप्रदेश से हूँ और मौगंज कांस्टेंसी है मेरी कॉंस्टेंसी मद्यप्रदेश और उत्तरप्रदेश के बार्डर में है मद्यप्रदेश उत्तरप्रदेश के बार्डर का एरिया है जहां से बनारस मिर्जापूर उधर पढ़ता है और इधर रिवा डिस्टिक पढ़ता है पहले में दो बार पार्लेमेंट लेक्षन लड़ा, अभी विदानसवा लड़ा हूँ, तो पार्लेमेंट लेक्षन में जीता नहीं था, मगर उससे अन्बाव बहुत रहे, और उस अन्बाव का लागब लेकर के यहां एसेंबली का चुना जीता जो दुनिया में सबका आइडियल बना हुआ है, प्रधानमंति नरेंद मोदी वह हमारे भी आइडियल पढ़े लिखे लोग, अच्छे लोग, राजनीत से अगर दूर भगेंगे, तो फिर राजनीत के वारे में लोग अच्छा नहीं सोचेंगे, इसलिए पढ़े लिखे आना चाहिए, ताकि लोगों को लगे कि हाँ, हमारा नेतित तो अच्छे लोग कर देंगे, नहीं करोगे तो दूसरे लोग, कराप लोग करेंगे, बस मैं सबसी यही कहना चाहता हूँ कि, जो काम जैसे नोकरी करना है, तो उसके लिए कुछ क्वालिफिकेशन जरूरी है, चाहिए उसके लिए छोटी ही नोकरी करना हूँ, बिजनेस करना हो, उसको थोड़ा सा धन जरूरी है, 10,000 रुपए का ही धन मिले, चाहिए पान की दुकानी के पर उसके लिए धन जरूरी है, और प्वालिफिक ऐसे चीज़िए कि इसके लिए कुछ जरूरी नहीं पढ़े हो, तो भी कर सकते हो समाज की सेवा, धन नहीं है, तो भी समाज की सेवा कर सकते हो, इसलिए ये वो काम है, जो संबिधान में हमें हर परिस्तित में करने के मोके देते हैं, इस मोके में सब को आना चाहिए, और शब को जुटना चाहिए, यही मेरा सबसे कहना है, कि अच्छे जालोग इसमेर एग झालोग इसमेर एग धिक धधिक